नमस्कार, मैं Gautam Mehrishi Fortune mummy का खाना में आप सभी का स्वागत करता हूं। फॉर्च्यून मम्मी का खाना कॉन्टेस्ट की आज की हमारी जो विनर है बहुत स्पेशल विनर है, क्योंकि वो एक मम्मी नहीं है लेकिन अपनी मम्मी के लिए कुछ स्पेशल, कुछ खास बनाती हैं, उनको खिलाती हैं और वैसी ही रेसिपी आज यहाँ भी लेके आई हैं। आ जाइए, welcome to our kitchen. आइए, कैसी हैं आप? बस ठीक या बहुत ठीक या काफी ठीक?
बस ठीक है।
बस ठीक है। तो चलिए, जब क्या डिश बनाने वाली हैं आप?
Lasagna.
Lasagna
It's a Italian recipe और इसमें जो भी वेजिटेबल्स आपको यूज़ करना है वो कर सकते हो।
जी। तो मुझे इंग्रेडिएंट्स की बात आपने कही तो बता दीजिए इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, यहाँ से आप मुझे बताना चालू कीजिए।
अच्छा, ये है मोज़रेला चीज़,
Mozzarella cheese,
ये है parmesan cheese, ricotta cheese, ये है अनियन, ये है सॉल्ट, ये है ब्लैक पेपर, ये है शिमला मिर्च, ये है कैरेट्स, इसमें है ये थोड़ा रूम टेम्परेचर बटर है वो पैन को ग्रीस करने के लिए।
parmesan cheese, okay, yes, Shimla मिर्च, यस, गाजर जी, ओके,
ये स्पिनच है जो थोड़ा कलर और थोड़ी एनर्जी मिलती है उससे।
वो पोपाई स्ट्रेंथ देने के लिए।
हाँ।
<laughs> उसके बाद जी
ये है मशरूम, ये है पास्ता सॉस और ये है कुकम्बर, ये है थोड़े छोटे काटे हुए टू टाइप्स ऑफ या चिलीज, ये है ओरेगनो, ये फ्रेश या ड्राई दोनों यूज़ कर सकते हो।
लाल पीले शिमला मिर्च जी, इसके बाद ये ओके, ठीक है, ओके जी,
ये है ऑलिव्स, ये है पार्सली, ये है चिली फ्लेक्स और ये है गार्लिक पेस्ट।
ओके,
ये है लज़ानिया का पास्ता शीट्स, ऐसा ही मार्केट में मिलता है।
ओके जी
ये जो है हम पहले बॉईल करेंगे, फिर ये थोड़ा फूलेगा और थोड़ा ये जो हार्ड है वो सॉफ्ट हो जाएगा, फिर बाद में हम लेयर्स लगा के करेंगे।
जी, सॉफ्ट हो जाएगा, उसके बाद सेट करेंगे आप। सबसे पहले आपको एप्रन पहनना होगा। तो सबसे पहले हमको ये लज़ानिया शीट को थोड़ा सा ब्लांच करना होगा, बहुत ज़्यादा उबालना नहीं है, बस थोड़ा सा पकाना है, करीब करीब इतना कि तुम ये सॉफ्ट हो जाए।
हाँ हाँ हाँ
चलिए एक पैन आप ले लीजिए यहाँ से, मैं आपको पानी देता हूँ, पानी गर्म कर लेते हैं। तो जब तक ये पानी उबल रहा है,
हाँ, तब तक हम अंदर का मसाला तैयार करेंगे।
आप
पैन में थोड़ा ऑयल डालना है, फॉर्च्यून ऑयल डालना है।
ये गया इसमें फॉर्च्यून कुकिंग ऑयल। सबसे पहले तेल गर्म होते ही आपने इसमें डाला बारीक बारीक स्लाइसेस में कटा हुआ प्याज जी, ठीक है, ओके,
हाँ, थोड़ा प्याज डालते हैं। ये है बेल पेपर, ये है कैरेट्स, फिर हम डालेंगे cucumbers, हाँ zucchini, थोड़ा सॉल्ट टू टेस्ट।
शिमला मिर्च, ओके, zucchini, yes yes, ओके. और मेरे ख्याल से थोड़ा नमक आप यहाँ भी डालेंगे पानी में जी,
हाँ, थोड़ा पानी में डालेंगे तो पास्ता में भी थोड़ा आएगा।
आएगा और उसमें ग्लेज भी अच्छा आएगा उबालने के बाद।
इसमें पानी में थोड़ा ऑयल डालने से वो पास्ता स्टिक नहीं होता है एक दूसरे से।
ये इसमें डाल दिया मैंने Fortune cooking oil
हाँ, बस about 1 tablespoon.
1 tablespoon। ठीक है,
इसमें हम मशरूम्स डालेंगे क्योंकि इसको भी थोड़ा हमें cook करना है।
ठीक है जी, ठीक है। मैंने एक अच्छा फ्लेवर आता है इसमें।
हाँ,
यहाँ पर आपका पानी भी उबल चुका है,
पानी उबल चुका है तो हम,
करीब 6 शीट इसमें आप डाल देंगे। डाल दीजिए। और डालते ही आप देखें थोड़ा सा स्टार्च इन्होंने छोड़ा है, which is a sign कि ये पकना चालू हो गए हैं।
हाँ, पकना चालू हो गया है। अभी इसमें मैं ड्राई और ये फ्रेश ओरेगनो है वो डालूंगी।
ओरेगानो, यस,
इसके बाद मैं थोड़ा ऑलिव्स डालूंगी इसमें।
ऑलिव,
अभी इसमें हम ब्लैक पेपर डालेंगे क्योंकि हाँ, और इसमें थोड़ा चिली फ्लेक्स और इसमें है थोड़ा पार्सली, छोटे काटे हुए पेपर्स भी डाल सकते हो।
कुटी हुई काली मिर्च, ठीक है। यहाँ पे मुझे लग रहा है आपकी जो ये लजानिया शीट्स हैं करीब करीब हो चुके हैं, तो इनको स्ट्रेन कर लिया जाए।
हाँ, ये हो वो हो गई है। हाँ हाँ,
ओके, तो चलिए इसको स्ट्रेन कर लिया जाए। एक छलनी में सारा पानी निकाल के शीट्स को निकाल के बस ऐसे रखना होगा।
और अभी इसमें थोड़ा और पार्सली डालेंगे तो इससे फ्लेवर अच्छा आएगा और ये इसका कलर भी रहेगा।
ओके, इम्प्रूव हो जाएगा। अब इसकी सेटिंग
हाँ, अभी ये बेकिंग डिश मैंने ग्रीस की है थोड़ी, और अभी ये थोड़ी ठंडी होने के बाद हम इसको लेयरिंग करेंगे।
जी जी लेयरिंग करेंगे, तो आप इस तरफ आ जाइए, ये लीजिए।
हाँ, पैन के बॉटम में थोड़ा सॉस हम स्प्रेड करते हैं जिससे पास्ता स्टिक ना हो और नीचे से भी उसका प्रेजेंटेशन अच्छा आता है।
ओके ओके जी,
एक शीट डाला है, अभी नीचे एक लेयर तैयार हो गया है। अभी हम थोड़ा सॉस डालेंगे, उसके बाद हम इसमें थोड़ा वेजिटेबल्स डालेंगे।
ऑलराइट जी। बहुत ज़्यादा थिक लेयर भी हमको नहीं लगानी है इसकी।
हाँ, और इसमें हम थोड़ी चीज़ लेंगे, मोज़रेला चीज़, और ये है थोड़ी रिकोटा चीज़।
यस, ricotta cheese.
इसके बाद हम थोड़ा सा सॉस ऊपर डालेंगे।
ओके
अभी दूसरा layer will work on that.
okay, alright,
फिर से सेम स्टेप्स जो हमने पहले किए थे।
same process.
हाँ, ये आखिरी लेयर है तो हम इसके ऊपर थोड़ा सॉस डालेंगे और एंड में ये पार्मेजान चीज़ डालिए जो कि इटालियन चीज़ है।
ओके जी हाँ। तक लजानिया पक रहा है, करीब 20 से 21 मिनट लगेंगे। चीज़ बहुत अच्छे से ग्रेटिनेट हुई है, मेल्ट भी हुई है।
इसके हम गार्निश करेंगे। ये सब फ्रेश पार्सली है जो कलर भी देती है और अच्छा सा फ्लेवर भी, गरम चीज़ के ऊपर जाने से फ्लेवर भी अच्छी देती है।
पार्सले, ओके, फ्लेवर भी देगी जी। ओके, मेरे ख्याल से ठंडी भी हो चुकी है, आप इसको काटेंगे।
हाँ हाँ
थोड़ा सा मैं टेस्ट भी कर लेता हूँ if you don't mind.
हाँ,
अब देखते हैं टेस्ट कितना अच्छा है इसका।
Really yummy. अब आइए जल्दी से इस रेसिपी की विधि और इंग्रेडिएंट्स का एक रिकैप आप देख लें।
Vegetable lasagna बनाने के लिए हमें चाहिए मोज़रेला चीज 100 ग्राम, पार्मेजान चीज 100 ग्राम, रिकोटा चीज 100 ग्राम, कटा हुआ प्याज 100 ग्राम, नमक स्वाद अनुसार, शिमला मिर्च 100 ग्राम, काली मिर्च 2 टेबलस्पून, किसा हुआ गाजर 100 ग्राम, मक्खन 50 ग्राम, पालक 100 ग्राम, स्लाइस्ड मशरूम 100 ग्राम, पास्ता सॉस 100 ग्राम, zucchini 100 gram, yellow and red bell peppers 100 gram, oregano 1 tablespoon, olives 2 tablespoon, लहसुन का paste 1 tablespoon, lasagna sheets, chilli flakes. और इसे बनाने की विधि, एक पैन लें, उसमें फॉर्चून कुकिंग ऑयल डालकर गरम करें। उसमें 1 कप कटा हुआ प्याज, 1 कप किसा हुआ गाजर, 1 कप कटा हुआ खीरा, स्वाद अनुसार नमक और 1 कप मशरूम डालकर पकाएं। फिर उसमें 1 चुटकी काली मिर्च, ओरेगानो, 2 टीस्पून कटे हुए जैतून, लाल और पीले शिमला मिर्च डालकर उसे अच्छे से पकाएं। तब तक एक पैन में पानी, नमक और फॉर्चून कुकिंग ऑयल डालकर लजानिया शीट्स को उबाल लें। एक बेकिंग डिश को मक्खन से ग्रीस करें, उस पर पास्ता सॉस लगाएं। तब तक लजानिया शीट को ठंडे पानी में धोकर अलग कर लें। फिर डिश प्लेट पर लजानिया शीट से एक लेयर बनाएं, उस पर पास्ता सॉस लगाएं, पकी हुई सब्जियां, मोज़रेला और रिकोटा चीज डालें। फिर उस पर दूसरी लजानिया शीट लगाएं और ऐसे 3 लेयर्स बनाएं। सबसे ऊपर की लेयर में पार्मेजान चीज डालें और 20 मिनट के लिए ओवन में बेक करें। आपका vegetable lasagna तैयार है।
जानकी जी, आप यहाँ आई, आपने इतनी प्यारी खूबसूरत सी रेसिपी बनाई, हमारे दर्शकों को सिखाई, और जितनी मॉम्स हैं या वुड बी मॉम्स हैं आपकी तरह, I am sure उनको रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
I hope you enjoyed. You did, okay. We also did enjoy, और I am sure आप लोगों ने भी इस रेसिपी को बहुत इंजॉय किया होगा। इसी तरह की इंजॉयबल रेसिपीज आगे भी आपको बताता रहूंगा फॉर्च्यून मम्मी का खाना में। For now, this is me chef Gautam Mehrishi signing off. Bye bye.